Hello दोस्तों, आज हम लोग बेसिक कोर्स के चैप्टर सेवन को लेकर के आए हैं और इस चैप्टर के अंदर हम लोग सीखने जा रहे हैं WordPad. WordPad होता क्या है? WordPad is a basic text editor software. लेकिन नोटपैड जो इससे पहले हम लोग सीखे थे, नोटपैड एक सिंपल टेक्स्ट एडिटर सॉफ्टवेयर था, लेकिन WordPad simple text editor software नहीं है। WordPad के अंदर टेक्स्ट को फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, टेक्स्ट के अंदर लिस्ट तैयार कर सकते हैं, लिस्ट के साथ साथ इसमें फोटो भी ला सकते हैं, फोटो लाने के साथ साथ किसी दूसरे सॉफ्टवेयर का काम भी ला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो WordPad जो है माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का अपना सॉफ्टवेयर है। WordPad को हम लोगों को अलग से इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं पड़ता है। विंडोज को इंस्टॉल कर, विंडो को इंस्टॉल करते ही notepad, WordPad, M S Paint ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन हैं जो हम लोगों के सिस्टम में बाय डिफॉल्ट यानी कि ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाते हैं। तो चिंता लेने की कोई जरूरत नहीं है कि साइड से हम लोग इंस्टॉल करना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी बात नहीं है। आप सर्च करेंगे WordPad तो ऑटोमेटिक आपके सामने WordPad आ जाएंगे। तो चलिए हम लोग आज सीखते हैं कि WordPad को स्टार्ट कैसे करते हैं, WordPad में कौन कौन से ऐसे फीचर हैं जिसका काम करने में बड़ा मजा आता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन की ओर। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है brilliant computer education के चैनल पर। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। Let's begin this topic. Hello दोस्तों, सबसे पहले हम लोग सीखने जा रहे हैं कि WordPad को स्टार्ट कैसे करते हैं। पहले की तरह बिल्कुल आसान तरीके में समझाएंगे, आप बने रहिए इस वीडियो के अंत तक। जी हाँ दोस्तों, तो WordPad को स्टार्ट करने का दो तरीका जो सबसे आसान है और हर कोई उसको यूज करना पसंद करते हैं। तो पहला तरीका ये है कि स्टार्ट के बारे में जो पहला बटन दिख रहा है आपको, जी हाँ दोस्तों, उसके अंदर जाएंगे और इस स्टार्ट बटन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, ढूंढना नहीं है कहाँ पर WordPad है या नहीं। अब क्या करना है, बस सर्च करना शुरू करना है दोस्तों। WordPad WordPad को सर्च कीजिए, WordPad WordPad सर्च करते ही आपके सामने दिखाई देंगे WordPad. WordPad पे क्लिक कर दीजिएगा, आपका जो है WordPad स्टार्ट हो जाएंगे। ये एक तरीका दोस्तों। दूसरा तरीका है कि विंडो के साथ विंडो के साथ आर दबाते ही आपके सामने रन कमांड खुल जाएंगे दोस्तों। रन कमांड, इस रन कमांड के अंदर जो भी सॉफ्टवेयर लिखा हो उसकी उसका चिंता नहीं करना है, बस करना कि आपको WordPad लिखना है। WordPad लिखते ही, एंटर करते ही या माउस से ओके करते ही आपके सामने WordPad ओपन हो जाएंगे। या नहीं तो WordPad का एक और नाम है जिसको हम लोग बोलते हैं write, W R I T E, write. Write लिखिए या फिर WordPad लिख करके इसको ओके कर दीजिए, आपके सामने कुछ इस तरह का WordPad ओपन हो जाएंगे। ये है आपका WordPad का welcome screen. इसको हम लोग पहले इंट्रोडक्शन के साथ समझ लेते हैं इसमें कौन सा ऑप्शन कहां पर दिया गया है। तो सबसे ऊपर में जो आपको पहला पट्टी दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं टाइटल बार। उसके जस्ट नीचे होता है मेन्यू बार। टाइटल बार के अंदर हमेशा हमेशा सॉफ्टवेयर के नाम शो करते हैं और इस फाइल का नाम क्या है वो शो करता है दोस्तों। यहाँ पर देखिए, गौर से देखिए, लेफ्ट कॉर्नर में आपको देखना है कि वर्ड इस फाइल का नाम है डॉक्यूमेंट, इस सॉफ्टवेयर का नाम है WordPad. जी हाँ दोस्तों, इसके जस्ट नीचे होते हैं menu bar, file home view, इसको हम लोग मेन्यू बोलते हैं या फिर नहीं तो टैब बोलते हैं। File tab, home tab, view tab, या नहीं तो फाइल मेन्यू, होम मेन्यू और व्यू मेन्यू। हर एक मेन्यू के अंदर ऑप्शन भर भर के दिए हुए हैं। हर एक ऑप्शन को हम लोग अच्छे से और एकदम इजी में समझेंगे। और ये आपके सामने दिख रहा है जो व्हाइट कलर का, इसको हम लोग बोलते हैं डॉक्यूमेंट यानी पेज।
इसे हम लोग काम करते हैं। जो भी काम करना हो ना, जो भी काम करना हो, सभी का सभी काम इसी पेज पर होता है। ये देख रहे हैं आपको आई की तरह, इसको हम लोग बोलते हैं कर्सर। जहां पर वो कर्सर रहेंगे वहीं से हम लोग लिखना स्टार्ट कर सकते हैं। उस कर्सर को अगर नीचे लाना हो तो उसमें क्लिक करके एंटर से नीचे आएंगे, फिर अप एरो से ऊपर जाएंगे। राइट में आना हो तो टैब, टैब से राइट में आएंगे, फिर बैक स्पेस से हम लोग पीछे आएंगे। या नहीं तो आप एंटर से नीचे आ गए हैं, टैब से अंदर चले गए हैं, तो आप कीबोर्ड में दिए गए एरो की मदद से लेफ्ट टॉप डाउन कर सकते हैं। जहां तक एंटर किए हैं वहीं तक दोस्तों, जहां तक एंटर किए वहीं तक आप आ सकते हैं, उससे आगे नहीं बढ़ सकते हैं। ये आपको ध्यान रखना दोस्तों, जहां तक एंटर किए हैं वहीं तक आप ऊपर नीचे लेफ्ट राइट इस कर्सर को मूव कर सकते हैं। तो वो भी हम लोग धीरे धीरे आगे सीखते जाएंगे, तो बने रहिए इस वीडियो को वीडियो के अंत तक। और इसमें आपको रूलर एक मिलते हैं वो टॉप में, एम एस पेंट पढ़े थे हम लोग, उसमें दो रूलर था, है कि नहीं, टॉप में और लेफ्ट में था। अगर वीडियो नहीं देखे हुए हैं एम एस पेंट का तो जरूर आई बटन पर जाकर के वीडियो को देख लीजिएगा। और हम लोग नोटपैड के अंदर भी बहुत सारे ऑप्शन को कवर कर चुके हैं, तो नोटपैड का भी अगर आप वीडियो नहीं देखे हुए हैं तो जरूर आई बटन पर जाकर देख लीजिए। और सबसे लास्ट में होते हैं पेज के लास्ट में स्टेटस बार। कुछ शो करे ना करे, लेकिन स्टेटस बार के अंदर आपको कितना परसेंट जूम पेज को कर रखें वो तो शो करवे करेगा। हर एक सॉफ्टवेयर के अंदर, किसी भी सॉफ्टवेयर खोल लीजिए, है ना, मैक्सिमम सॉफ्टवेयर में, पूरा पूरा नहीं सॉरी, मैक्सिमम सॉफ्टवेयर के अंदर आपको स्टेटस बार के अंदर जूम का ऑप्शन शो करेगा ही करेगा कि कितना परसेंट आप जूम किए, कितना परसेंट जूम नहीं किए, वो शो करवे करेगा आपको। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं फाइल मेन्यू। फाइल मेन्यू पे क्लिक करेंगे। फाइल मेन्यू पे क्लिक करने के बाद आपको जो पहला ऑप्शन दिख रहा है न्यू। न्यू काम होता है कि नया डॉक्यूमेंट लाना। अगर कोई भी हम लोग काम करते हैं, काम करने के बाद अगर नया डॉक्यूमेंट चाहिए तो उस पर क्लिक करके नया डॉक्यूमेंट आप फिर से ले सकते हैं। और उसके बाद दिया ओपन। ओपन का काम होता है दोस्तों कि सेव किए हुए फाइल को ओपन करना। सेव और सेव एज दोनों का काम होता है सेव करना, लेकिन सेव से आप किसी भी फाइल को एक ही बार एक ही नाम से सेव कर सकते हैं। और सेव एज की मदद से जितना मर्जी उतना डुप्लीकेट फाइल बना के अलग अलग नाम से अलग अलग लोकेशन में सेव करते रहिए। जी हाँ दोस्तों। अगला दिया प्रिंट। हम लोग जब भी कोई डॉक्यूमेंट को तैयार करते हैं, कुछ भी लिखते हैं, लिस्ट बनाते हैं, तो उसको प्रिंट करना होता है, क्योंकि दोस्तों ये प्रिंट नहीं करेंगे तो फिर लोगों को दिखाएं कैसे, अपना काम कैसे करेंगे, है कि नहीं दोस्तों। तो प्रिंट करने के लिए ये प्रिंट ऑप्शन दिया गया है। प्रिंट पर क्लिक करके आप यहाँ पर तीन ऑप्शन देख सकते हैं, प्रिंट, क्विक प्रिंट और प्रिंट प्रीव्यू। प्रिंट पर क्लिक करेंगे अगर आप यहाँ पर प्रिंट का शॉर्टकट होता है कंट्रोल पी, और प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन खुलेंगे, देख लीजिए बहुत सारे ऑप्शन खुलेंगे। पहले कहेंगे कि सेलेक्ट प्रिंटर, आप अपना प्रिंटर मशीन को सेलेक्ट करिए। पूरा पेज प्रिंट करना है तो ऑल सेलेक्ट करेंगे, नहीं मुझे पूरा पेज प्रिंट नहीं करना है, सिर्फ यहाँ पर मुझे क्या करना है, मेरे पास दस पेज है, दस पेज के अंदर मुझे क्या करना है, एक से लेकर पांच तक प्रिंट करना है। तो पेज में टिक लगाएंगे और यहाँ पर एक माइनस, जिसको हम लोग हाइफन बोलते हैं, एक माइनस पांच दे देंगे तो दस पेज क्यों नहीं हो, एक से लेकर पांच तक ही प्रिंट होगा। नहीं, दस पेज के अंदर अगर आप चाहते हैं कि मुझे दो चार छः आठ मात्र चार पेज प्रिंट करना है तो दो देंगे, कॉमा चार कॉमा छः कॉमा आठ, मात्र कॉमा दे दीजिए बीच में दोस्तों, तो वो क्या करेगा, दो चार छः आठ पेज को ऑटोमेटिक अपने आप बिना कहे सुने प्रिंट करके निकाल देगा। जी ये है प्रिंट करने का तरीका, जरूर फॉलो करिएगा।
और नहीं पूरा पेज प्रिंट करना तो ऑल में टिक लगाइए और एक पेज का कितना कॉपी निकालना है वो यहाँ पर दिया है नंबर ऑफ कॉपीज, इसके अंदर डाल दीजिए, पाँच निकालना है, छः निकालना है, आठ निकालना है, वो डाल दीजिए और सिंपली प्रिंट पर क्लिक कर दीजिएगा, आपका प्रिंट आउट निकल जाएंगे। तो मुझे प्रिंट नहीं करना है, इसको हम सिंपली कैंसिल करते हैं। कैंसिल करने के बाद अगला टॉपिक देखते हैं क्या है। अगला टॉपिक आपके पास दिया हुआ दोस्तों पेज सेटअप। प्रिंट करने से पहले हम लोगों को पेज सेटअप करना होता है। प्रिंट करने से पहले पेज सेटअप करना मत भूलिएगा कि पेपर साइज कौन सा है। पेपर साइज जनरली हम लोग क्या लेते हैं, ए फोर लेते हैं, तो ए फोर को आप ले लेंगे ए फोर। उसके बाद ओरिएंटेशन दो प्रकार का होता है, पोर्ट्रेट और लैंडस्केप। पोर्ट्रेट में पेज का लंबाई ज़्यादा होता है, चौड़ाई कम होता है। लैंडस्केप में चौड़ाई ज़्यादा और लंबाई कम होते हैं। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप अपने पेज को, अपने डॉक्यूमेंट को कैसे और किस तरीके से प्रिंट करना है, लैंडस्केप मोड में या फिर पोर्ट्रेट में। अगर आप पोर्ट्रेट में टिक लगाए हैं तो सामने दिख रहा है आपको ये लंबाई ज़्यादा है, चौड़ाई कम है। अगर आप लैंडस्केप में टिक लगाएंगे तो लैंडस्केप में टिक लगा दिए तो वहीं पर सामने देख लीजिए आपको चौड़ाई बढ़ गया, लंबाई कम हो गया। तो ज्यादातर जनरली हम लोग क्या करते हैं, पोर्ट्रेट में प्रिंट करते हैं और यहाँ पर A four size paper select करना मत भूलिएगा। अगला है मार्जिन। मार्जिन क्या होते हैं, मार्जिन वो भी इंच में है, वो ध्यान रखेगा। मार्जिन जो है ना दोस्तों, पेज के चारों ओर, मतलब पेज के किनारे किनारे जो भी हम लोग खाली जगह छोड़ते हैं ना उसको मार्जिन बोलते हैं। तो लेफ्ट में हम लोग ज्यादा छोड़ते हैं, राइट में कम छोड़ते हैं। तो आप अपने हिसाब से मार्जिन को एडजस्ट कर लीजिएगा कि लेफ्ट में कितना छोड़ना है, राइट में कितना छोड़ना है, वो सब आप सेटिंग करके देख लीजिएगा, क्लिक करके चेंज कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों लास्ट में आपको दिख रहा है प्रिंट पेज नंबर, इसमें टिक लगा हुआ है। अगर टिक लगा रहेगा ना तो आपके पास जितना भी पेज होगा हर एक पेज में नंबरिंग होकर के प्रिंट होगा। मतलब दस पेज है सभी पेज को प्रिंट करना है तो वन टू थ्री करके हर एक पेज में आपको नंबरिंग आएगा। अगर आप टिक को हटा देंगे ना तो प्रिंट करते समय आपके किसी भी पेज पर प्रिंट नंबर पेज नंबर नहीं आएंगे। इसलिए आप चाहते हैं कि पेज नंबर प्रिंट हो तो इसमें टिक लगा दीजिए, इस सेटिंग को ओके कर दीजिएगा, तो आप जब भी पेज को प्रिंट करेंगे ना तो पेज नंबर के साथ आपका पेज प्रिंट होगा। अगला हम इसमें देख लेते हैं फाइल के अंदर। अगला दिया आपको सेंड ईमेल, अपना डॉक्यूमेंट किसी को मेल के थ्रू सेंड करना हो तो यहाँ से सेंड कर सकते हैं। अगला दिया आपको अबाउट WordPad, अबाउट WordPad पर क्लिक करके आप चेक कर सकते हैं कि विंडोज का कौन सा वर्जन आप यूज कर रहे हैं, तो विंडोज टेन यूज कर रहे हैं। और लास्ट में दिया हुआ आपको फाइल के अंदर एग्जिट, अगर आपको WordPad से बाहर निकालना तो एग्जिट कर दीजिए यहाँ से, या नहीं तो आप यहाँ से भी इसको एग्जिट कर सकते हैं। तो ये था आपका फाइल मेन्यू। आगे हम लोग बढ़ते हैं होम मेन्यू। होम मेन्यू में बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, हर एक ऑप्शन को ग्रुप वाइज बांट दिया गया है। यहाँ पर गौर से देख लीजिए, यहाँ पर कट कॉपी पेस्ट को क्लिपबोर्ड ग्रुप दिया गया है। फॉन्ट ग्रुप के अंदर देखिए बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं, paragraph group, insert group, editing group, बहुत सारे ग्रुप दिए गए हैं। हम लोग हर एक ग्रुप को देखते हैं। पहला दिया है कट, कॉपी और पेस्ट क्लिपबोर्ड ग्रुप के अंदर। इन सभी ऑप्शन पर प्रैक्टिस करने के लिए आपके पास कुछ लिखा हुआ टेक्स्ट होना चाहिए, चाहे आप खुद से लिख लीजिए या नहीं तो कहीं से कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, पहले खुद से लिखना सीखिए, क्योंकि लिखने से कीबोर्ड के ऊपर जितने बटन है सभी बटन का प्रैक्टिस होता रहेगा और कौन सा बटन कहाँ पर है वो भी आपको आइडियाज लगते रहेंगे। इसीलिए खुद से लिखने का प्रयास करते रहिएगा और हाथ बैठाने का कीबोर्ड का प्रैक्टिस जरूर करिएगा, क्योंकि जब भी हम लोग कंप्यूटर सीखते हैं तो कंप्यूटर सीखते समय कीबोर्ड की भी जानकारी होनी चाहिए। और कीबोर्ड की जानकारी नहीं है तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा, ज़रूर कीबोर्ड के ऊपर एक वीडियो हम अवश्य बना देंगे। तो चलिए हम लोग पहले कुछ लिख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर लिखते हैं नेम ऑफ एनिमल, एनिमल लिख दिए, इसमें जैसे कि ये टाइगर, lion, elephant, cow, ox, buffalo. तो इस तरह से कोई भी लिस्ट बना लीजिए। लिस्ट बनाने के बाद जो भी आपको तैयार करना हो दोस्तों वो तैयार कर लीजिए। उसके बाद मुझे करना क्या है, इस टाइगर और लायन को वहां से हटा करके मुझे नीचे लाना है। तो दोनों को क्लिक करते हुए सेलेक्ट कर लेंगे और वहां से अगर वहां लाना हो उसके लिए हम लोग कट का यूज करते हैं। कट का इस्तेमाल होता है दोस्तों कि एक स्थान से दूसरे स्थान पर किसी भी कंटेंट को ले जाना। जी हाँ दोस्तों, तो सेलेक्ट कर लिए, अब कट पर क्लिक कर कट पर क्लिक करते ही आपका सामने से वो कट हो जाएंगे, हट जाएंगे। और जहां पर चाहिए वहां पर लास्ट में क्लिक कीजिए, एंटर से नीचे आ जाइए और पेस्ट करने के लिए पेस्ट के ऊपर क्लिक कर दीजिए, वहां से वहां आपके कंटेंट आ जाएंगे। और इस सभी का डुप्लीकेट करना हो दोस्तों तो इसको सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर दिया कॉपी, कॉपी पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद जहाँ पर पेस्ट करना वहाँ पर क्लिक कीजिए। उसके बाद उसके बाद जो है पेस्ट पर क्लिक कर देंगे, आपका कंटेंट है डुप्लीकेट हो जाएंगे। तो कॉपी और कट करने के बाद जितना मर्जी उतना पेस्ट करते रहेंगे तो आपके सामने कंटेंट आते रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर सभी को हटाना हो तो सिंपली इसको क्या करेंगे, सेलेक्ट कर लेंगे और कीबोर्ड से कर देंगे डिलीट, पूरा हट जाएंगे। और दोबारा वापस लाना हो तो उसके लिए दिया अंडू, यहाँ पर आपको अंडू दिख रहा होगा दोस्तों। अंडू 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 का एरो जो है आपको लेफ्ट की ओर मुड़ा रहता है और रिडू का एरो जो है आपको राइट की ओर मुड़ा रहता है मुड़ा रहता है। तो अंडू का काम होता है एक स्टेप बैक जाना, रिडू का काम होता है एक स्टेप नेक्स्ट मतलब आगे जाना। मतलब कि एक है लाने का काम करता है और एक है भगाने का काम करता है। तो अंडू पर आप क्लिक करेंगे तो वो जो है दोस्तों लाएगा, वो है दोस्तों लाएगा। अंडू पे क्लिक कर दीजिए और फिर रिडू पे क्लिक करते वो भगा देगा, रिडू पे क्लिक करते वो भगा देगा। अंडू लाएगा, रिडू भगाएगा। तो हम लोग अंडू से लाते हैं और रिडू से फिर से भगा दोबारा भगा देते हैं। अंडू कर दिए। अब क्या करना, मुझे इस लिखे हुए टेक्स्ट का स्टाइल ही चेंज करना है, स्टाइल। तो कंट्रोल ए, कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर दिया आपको फॉन्ट स्टाइल दिया हुआ, फॉन्ट फैमिली इसको बोलते हैं। इस पर क्लिक करके आपको जो भी इसमें स्टाइल अच्छा लगे उस पर क्लिक कर दीजिए, आपके सामने वो टेक्स्ट स्टाइल चेंज हो जाएंगे। इसका साइज छोटा है, साइज को बड़ा करना हो तो यहाँ पर देखिए साइज को बड़ा छोटा करने के इसके बगल में ऑप्शन दिए हुए हैं कि अभी इसका साइज जो है ग्यारह है, फॉन्ट साइज ग्यारह है। आपको बढ़ाना हो आपको बढ़ाना हो तो इस पर क्लिक करके जो भी लेना हो यहाँ से आप ले सकते हैं। अट्ठाईस छत्तीस जो भी करना कर दीजिए, अट्ठाईस कर दिए, आप आपके साइज अट्ठाईस परसेंट बढ़ जाएंगे। और वही ऑप्शन साइज को बड़ा छोटा करने के लिए बगल में भी दे रखे हैं, दोनों एक कैपिटल में है लेकिन एक का एरो ऊपर की ओर मुड़ा हुआ, एक के एरो नीचे की ओर मुड़ा हुआ है। तो जिसका एरो ऊपर है जो देखने में बड़ा लग रहा है उस पर क्लिक करिएगा साइज बड़ा होगा, जिसका एरो नीचे की ओर है जो साइज छोटा है उस पर क्लिक करिएगा तो साइज आपका छोटा होगा। तो जो काम आप यहाँ से करते हैं, यहाँ से काम करना हो तो बढ़ते क्रम में जाएंगे तो साइज बड़ा होगा, घटते क्रम में आएंगे तो साइज छोटा होगा। नहीं वहां से काम नहीं करना, बगल से काम करना, तो यहाँ से आप सिंपली इस पर क्लिक कर करके काम को कर सकते हैं। जितना परसेंट छोटा करना हो, जितना परसेंट बड़ा करना हो वो आप डिसाइड कर लीजिएगा। उसके बाद दिया है बोल्ड। अगर अपने टेक्स्ट को बोल्ड करना, बोल्ड मतलब थोड़ा गहरा, गौर कीजिए बोल्ड पे टिक लगाए टिक हटाइए। हल्का गहरा करना हो तो बोल्ड कर दीजिए, हल्का तिरछा करना हो तो इटैलिक, इटैलिक, इटैलिक हल्का तिरछा हो दोस्तों, तिरछा करना हो इटैलिक कर दीजिए, तिरछा करना हो। अंडरलाइन, टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन चाहिए आपको, अंडरलाइन, अंडरलाइन पर टिक लगा दीजिए, अंडरलाइन हो जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कि मेरा टेक्स्ट लिखा हुआ गलती है उसके ऊपर लाइन ड्रॉ करना है तो आप इसको बोलते हैं स्ट्राइक थ्रू, स्ट्राइक थ्रू कर दीजिए, आपके टेक्स्ट में दोस्तों लाइन आ जाएंगे। स्ट्राइक थ्रू, टिक लगाइए, टिक हटाइए।
तो ये सब ऑप्शन है। अगर आपको बोल्ड, इटैलिक, अंडरलाइन नहीं चाहिए तो दोबारा से इस पर क्लिक करके टिक को हटा दीजिए, सारे के सारे फॉर्मेटिंग आपके हट जाएंगे। अगर आपको सिंपल पहले की तरह स्टाइल करना हो तो इसमें क्लिक करके सिंपल टेक्स्ट का नाम, सिंपल टेक्स्ट के फॉन्ट का नाम होता है दोस्तों एरियल या नहीं तो कैलिब्री। यहाँ पर लिखेंगे कैलिब्री लिखेंगे तो आपके सामने कैलिब्री आ जाएंगे। एंटर करते ही कैलिब्री स्टाइल में जो पहले लिखे थे उस स्टाइल में आपका टेक्स्ट कन्वर्ट हो जाएंगे। तो सेलेक्ट करने के बाद सभी ऑप्शन काम करते हैं, वो आपको ध्यान रखना है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर दिया आपको सब स्क्रिप्ट और सुपर स्क्रिप्ट। सब स्क्रिप्ट का काम क्या था वो आपको दोस्तों बता रहे हैं। सब स्क्रिप्ट का काम देख लीजिए। जैसे यहाँ पर हम क्लिक किए, इसको नीचे थोड़ा नीचे कर दिए। अगर लिखे गए टेक्स्ट के लाइन से थोड़ा कुछ लिखना हो उसके लिए हम क्या करते हैं दोस्तों, सब स्क्रिप्ट का यूज करते हैं। लिखे गए लाइन से थोड़ा ऊपर कोई टेक्स्ट लिखना हो उसके लिए हम लोग सुपर स्क्रिप्ट का यूज करते हैं। लेकिन इसका रियल माने में काम क्या होता है कि कोई फार्मूला लिख रहे हैं, जैसे कि हम लिख रहे हैं यहाँ पर एच टू ओ, तो आप बताइए टू कहाँ होना चाहिए, टू थोड़ा नीचे होना चाहिए, तो टू को सेलेक्ट कर लीजिए, टू को सेलेक्ट कर लीजिए और कर देंगे इसको सब स्क्रिप्ट। तो इस तरह का आपको एच टू ओ हो जाएंगे, टू नीचे आ जाएंगे तो आपका फार्मूला सही तरीके से देखने में लगेगा। उसी प्रकार से अगर आप कोई फार्मूला और लिखते हैं, जैसे कि लिखना है मुझे ए स्क्वायर लिखना है, ए स्क्वायर, तो टू कहाँ होना चाहिए दोस्तों, टू होना चाहिए एक ऊपर में होना चाहिए, तो टू को सेलेक्ट कर लेते हैं और टू को क्लिक करते हुए इसको सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद कर देंगे सुपर स्क्रिप्ट। सुपरमैन दोस्तों, सुपरमैन कहाँ उड़ते हैं, एकदम हुर्र से आप ऊपर उड़ते हैं ना, उसी प्रकार से जो है इसी को भी आप ऊपर पहुंचा सकते हो। ऊपर मतलब ऊपर नहीं, टेक्स्ट के ऊपर पहुंचा सकते हैं। इस पर क्लिक करिए, इस तरह से ए स्क्वायर में आपको कन्वर्ट हो जाएंगे। तो कोई फार्मूला जो कि आपको टेक्स्ट के ऊपर करना हो, किसी के टेक्स्ट के नीचे करना हो, तो उसके लिए आप सब स्क्रिप्ट और सुपर स्क्रिप्ट का यूज कर सकते हैं, वो आपको ध्यान रखना है। और काम खत्म हो जाए तो टिक को हटाना मत भूलिएगा, नहीं तो गलती से क्या होता है कि कभी कभी उसी रो में लिखना शुरू हो जाता है। इसीलिए आप क्या करना है, काम होने के बाद जो है ना दोस्तों टिक को हटा देना है। और जितने भी कंटेंट तैयार किए इसका कलर चेंज करना है, इसका कलर, तो कंट्रोल ए से और सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पर सभी का कलर क्या है दोस्तों, ये ब्लैक है, करना हो ब्लू रेड, तो यहाँ पर दिया आपको टेक्स्ट टेक्स्ट कलर दिया हुआ है, इसमें क्लिक करके जो भी कलर आपको चाहिए, यहाँ पर ब्लू, तो ब्लू में क्लिक कर दीजिए, आपका कंटेंट जो है ब्लू कलर में हो जाएंगे। तो जो भी चाहिए वो आप यहाँ से ले सकते हैं, और नहीं ब्लैक चाहिए तो ऑटोमेटिक कर दीजिए, ब्लैक कलर हो जाएंगे। अगर इसको बैकग्राउंड से हाईलाइट करना हो, जैसे कि हम लोग किताब में करते हैं, जो वी आई क्वेश्चन रहता है ना उसको बैकग्राउंड से हाईलाइट कर देते हैं ना, उसी प्रकार से यहाँ से करना हो हाईलाइट कलर, यहाँ पर दिया हाईलाइट कलर दिया हुआ, इसमें क्लिक करके जो मर्जी आप बैकग्राउंड से हाईलाइट जिसको भी करना हो उसको कर दीजिए। और फिर सभी को हटाना हो तो कंट्रोल ए कर दीजिए, सबको सेलेक्ट कर लीजिए, और फिर यहाँ पर दोबारा आएंगे और कर देंगे इसको नो कलर, तो फिर आपका हाईलाइट हट जाएंगे। तो ये था हम लोग का फॉन्ट ग्रुप का स्टाइल, जो आप अच्छे से इसका यूज करेंगे। अगला हम लोग आते हैं पैराग्राफ के अंदर। पैराग्राफ पैराग्राफ कहते किसे हैं वो हम लोगों को पता होना चाहिए। पैराग्राफ जब हम लोग लाइन को एंड करते हैं, एक लाइन छोड़ के दूसरा लाइन शुरू करते हैं, उसको हम लोग पैराग्राफ बोलते हैं। तो पैराग्राफ जितने भी होंगे उस सही पैराग्राफ पे ये सब काम आएगा। अगर इस पैराग्राफ को आपको राइट में खिसकाना है तो इसमें क्लिक कीजिए, यहाँ पर देखिए दिया होगा आपको इंक्रीज इंडेक्स में क्लिक करिए, राइट में मूव होगा।
लेफ्ट में मूव होगा। तो ऐसे आप किसी भी पैराग्राफ को मूव कर सकते हैं। डायरेक्टली किसी को सेंटर लेफ्ट राइट करना हो तो सेंटर लेफ्ट राइट करने के लिए उसमें क्लिक करिए और यहाँ से कर दिए सेंटर, सेंटर कर देंगे, सेंटर आएगा, लेफ्ट राइट मतलब ऊपर जो इंडेंट दिया उसे धीरे धीरे मूव होगा, उसे सॉरी उससे क्या होगा दोस्तों, धीरे धीरे मूव होगा, है ना, धीरे धीरे मूव होगा। और जो आपके नीचे दिए हुए हैं ए, ए, उसको बोलते हैं अलाइनमेंट। अलाइनमेंट चार होते हैं, लेफ्ट राइट सेंटर और जस्टिफाई। तो लेफ्ट अगर करेंगे तो आपका टेक्स्ट लेफ्ट में आएगा, सेंटर सेंटर में, राइट से राइट में, तो आप लोग करके देख लेंगे। और ये जस्टिफाई, जस्टिफाई काम क्या होता है दोस्तों कि दोनों तरफ से लाइन को बराबर करना। उसके लिए आपके पास बहुत ज़्यादा कंटेंट होना चाहिए, तब जाकर दोनों तरफ से लाइन को बराबर कर सकते हैं। तो वो भी हम लोग आगे करना देखेंगे। तो उसके बाद हम लोग देखते हैं दोस्तों यहाँ पर लिस्ट। अगर आपको अपने डॉक्यूमेंट में लिस्ट तैयार करना हो, लिस्ट, तो लिस्ट बनाने के लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं। बुलेट दिए हुए हैं, नंबरिंग दिए हुए हैं, ए बी सी डी दिए हुए हैं, उसके बाद रोमन भी दिए हुए हैं। तो जो भी आपको चाहिए लिस्ट बनाने के लिए ले सकते हैं। तो चलिए हम क्या करें दोस्तों, सभी को कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करते हैं, इसको डिलीट करते हैं। तो लिस्ट बनाने के लिए आपको इसमें से कौन सा स्टाइल अच्छा लगता है वो यहाँ से ले लेंगे। इसमें से आपको कौन सा स्टाइल अच्छा लगता है वो यहाँ से आप ले लेंगे। हम क्या करते हैं दोस्तों, यहाँ से ले लेते हैं वन, पहले पहले लेते हैं बुलेट। बुलेट लेने के बाद इसमें लिखते हैं जैसे कि नेम ऑफ फ्रूट्स, एंटर से नीचे आ गए। जब भी आप एंटर करिए तो अपने आप बुलेट आ जाएगा। तो मुझे अब इसमें बुलेट नहीं चाहिए, इसमें अब नंबरिंग चाहिए मुझे, तो बैक स्पेस इस बुलेट को हटा देंगे और फिर दोबारा इसके अंदर आएंगे और यहाँ पर ले लेंगे नंबरिंग, ले लेंगे नंबरिंग। उसके बाद यहाँ पर लिखते हैं एप्पल, बनाना, उसके बाद गुआवा, पाइनएप्पल, ऑरेंज, मैंगो। इस तरह से जब जितना चीज आप लिखेंगे एंटर करते जाएंगे उसी प्रकार से आपका नंबरिंग भी बढ़ते जाएंगे। अगर आप फिर से एंटर किए और आपको नंबरिंग नहीं चाहिए दोस्तों तो फिर दोबारा एंटर कर दीजिए और उससे बाहर निकल जाइए। दो बार एंटर करके बाहर निकल जाएंगे। और नहीं अगर फिर से चाहिए तो मैंगो के लास्ट में क्लिक कर दीजिए, फिर से एंटर कर दीजिए, फिर से नंबरिंग आपका स्टार्ट हो जाएंगे। तो इस तरह से आप लिखते जाइए, एंटर करते जाइए, लिखते जाइए, एंटर करते जाइए, तो आपका लिस्ट अपने आप बनता जाएगा। बैक स्पेस से लिस्ट को कंप्लीट कर दीजिए। और नहीं लिस्ट बनाने के बाद अगर आपको चेंज करना हो कि नहीं मुझे वन टू थ्री नहीं ए बी सी डी चाहिए, तो फिर दोबारा से सेलेक्ट कर लीजिए और अपने स्टार्ट लिस्ट के अंदर आइए और यहाँ से जो है ए बी सी डी में कन्वर्ट कर दीजिए, रोमन में कन्वर्ट कर दीजिए, मतलब जिसमें चाहिए आपको यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हैं इस तरीके से। लेकिन चाहिए वन टू थ्री में तो वन टू थ्री में रहने दीजिए, क्या दिक्कत है। इस तरह से हम लोग लिस्ट बनाते हैं। अगला दिया आपको लाइन स्पेसिंग। इसका काम क्या है दोस्तों कि दो पैराग्राफ के बीच में स्पेस को घटाने और बढ़ाने के लिए। अगर आप चाहते हैं कि इस दोनों पैराग्राफ के बीच में स्पेस को कम ज़्यादा कर दें तो कंट्रोल ए कर दीजिए और लाइन स्पेसिंग में आ जाइए और यहाँ पर लिया हुआ सवा इंच कर दीजिए वन इंच, थोड़ा थोड़ा कम होगा। और पूरा का पूरा स्पेस खत्म करना हो तो लास्ट में जो लिखा हुआ आपको ऐड दस परसेंट स्पेस आफ्टर पैराग्राफ, इसमें टिक को हटा देंगे तो पूरा का पूरा आपका स्पेस खत्म हो जाएंगे। स्पेस कम करने का बेनिफिट क्या है दोस्तों कि अगर आप मान लीजिए आप डॉक्यूमेंट तैयार किए हैं, आपका डॉक्यूमेंट जो है डेढ़ से दो पेज में जा रहा है और स्पेस बहुत ज़्यादा है, तो स्पेस को यहाँ पर आप कम करके अपने डॉक्यूमेंट को दो पेज से एक पेज में प्रिंट कर सकते हैं। तो पेज बचाइएगा तो पेड़ भी बचेगा, पेड़ बचेगा तो हम लोग का जीवन भी बढ़िया चलेगा। इसलिए दोस्तों पेज को बचाने का प्रयास करते रहिए। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, नॉर्मली अगर आपको स्पेस कम चाहिए, मतलब कि कम जगह में ज़्यादा कंटेंट चाहिए तो आप क्या करेंगे, ऐड दस पॉइंट स्पेस पे से टिक को हटा के रखेंगे और यहाँ से वन पर वन वन मतलब वन पॉइंट का गैपिंग रखेंगे तो आपका जो है स्पेस बिल्कुल ख़त्म रहेगा और जितना मर्जी उतना आप टेक्स्ट को लिखते रहिए, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर दिया पैराग्राफ, पैराग्राफ के अंदर क्लिक करेंगे तो जितना सारा आप काम कर चुके हैं पहले उस सभी काम यहाँ पर दिया हुआ है कि इंडेंटेशन क्या होना चाहिए, इसके अंदर स्पेसिंग कितना होना चाहिए, टिक लगा रखिएगा तो स्पेस रहेगा, टिक हटाइएगा तो स्पेस खत्म हो जाएगा। उसके बाद दिया अलाइनमेंट दिया हुआ, अलाइनमेंट चार होते हैं, लेफ्ट राइट सेंटर जस्टिफाई, तो पूरा काम आप लोग देख लीजिएगा दोस्तों। ये सब हम लोग काम पहले कर चुके हैं, आप लोग भी रिविजन करके देख लीजिएगा। उसके बाद हम लोग आते हैं इंसर्ट ग्रुप के अंदर। इंसर्ट ग्रुप के अंदर इंसर्ट का मतलब है दोस्तों लाना, कि आप किस किस चीज़ को ला सकते हैं वो सामने दिया हुआ है। फोटो ला सकते हैं, बस पेंट के अंदर काम करके ला सकते हैं, किसी भी डेट एंड मतलब डेट एंड टाइम को ला सकते हैं और किसी भी सॉफ्टवेयर का काम यहाँ से ला सकते हैं। जी दोस्तों, तो पहले हम देखते हैं कि फोटो कैसे लाते हैं। तो जो लिखा हुआ टेक्स्ट को उसको हटा देते हैं, तो कंट्रोल ए किए हुए इसको डिलीट कर दिए, बैक स्पेस उसको भी हटा दिए। अब हम लोग इंसर्ट ग्रुप के अंदर फोटो को देख लेते हैं कि अगर आपको WordPad के अंदर फोटो की जरूरत पड़ जाए, फोटो की आवश्यकता है, तो फोटो पिक्चर के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप फोटो को देख सकते हैं। अगर फोटो आपको नहीं मिला है दोस्तों, यहाँ पर आपको this PC दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर सर्च बॉक्स में क्लिक करके यहाँ पर आपको लिखना है star dot J P G और एंटर कर दीजिए। जितने सारे फोटो आपके सिस्टम में होंगे सभी के सभी यहाँ पर दिखाई देंगे दोस्तों, है ना। तो जो फोटो आपको अच्छा लगे उसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। क्लिक करने के बाद वो फोटो आपके पेज में आ जाएंगे। तो फोटो के ऊपर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद इसको सिंपली क्या करना मुझे यहाँ से ओपन कर लेना। ओपन ओपन पे क्लिक करते ही आपके पेज में जो है फोटो आ जाएंगे दोस्तों। इस तरीके से फोटो आ जाएंगे। और फोटो का साइज अगर बहुत ज़्यादा हो, छोटा करना हो तो छोटा करने के लिए हम लोग पिक्चर इसके ऊपर क्लिक करेंगे, पिक्चर के ऊपर, और फिर दोबारा पिक्चर में एक एरो दिया हुआ, एरो पे क्लिक कीजिए। यहाँ पर दिया है आपको रिसाइज पिक्चर, इस पर क्लिक करके फोटो का साइज कितना छोटा करना है वो आप यहाँ पर डाल देंगे। अगर आपको करना है twenty five percent twenty five डाल दीजिए, इसको ओके कर दीजिएगा तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका साइज छोटा हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर इससे भी ज़्यादा छोटा करना हो तो वहाँ से आप साइज को कम करते रहिए, या नहीं तो आपके फोटो के ऊपर चारों ओर देखिए डॉट डॉट के फॉर्मेट में कुछ ऑप्शन दिए गए हैं, तो डॉट पर क्लिक कर इस कॉर्नर से क्लिक करेंगे तो फोटो का साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं इस कॉर्नर पर क्लिक करते हुए दोस्तों। तो ये था फोटो लाने का तरीका, इस तरह फोटो आप ला सकते हैं। इस पर क्लिक करके इसको हम डिलीट करते हैं। उसके बाद देखते हैं हम लोग पेन ड्राइंग। पेन ड्राइंग का काम क्या होता है। अगर आप चाहते हैं कि WordPad के अंदर रहते हुए एम एस पेंट का काम WordPad में ले आए तो आसानी तरीके से आप WordPad के अंदर एम एस पेंट का काम कोई भी ला सकते हैं। कोई भी अच्छा ड्राइंग कर लीजिए एम एस पेंट में या WordPad में ले आइए। तो अगर आप एम एस पेंट का वीडियो नहीं देखे हुए हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पर क्लिक करके आप जरूर देख लीजिएगा। तो पेन ड्राइंग पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपके सामने एम एस पेंट खुलेंगे। इसका जो पेज साइज छोटा है तो बड़ा कर दीजिए और जो भी ड्राइंग बनाना हो शेप में क्लिक करेंगे, वहां पर ओवल लेंगे, ओवल को इस तरह खींच देंगे और बाहर क्लिक कर दीजिए। फिर इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं दोस्तों, आंख बना रहे हैं। आंख आंख बनाने के बाद इसके अंदर फिर डालते हैं रेटिना। रेटिना डालने के बाद इसको बनाते हैं, मुंह बना दिए, मुंह बना दिए, फिर बाहर क्लिक कर दिए और जो भी कलर भरना हो कलर को आसानी से यहाँ पर भर दीजिएगा दोस्तों। इस तरह से भर दीजिए कलर को।
कलर को डाल दीजिए। सिंपल इसको क्लोज कर दीजिएगा तो आपके WordPad में आपके ड्राइंग आ जाएंगे। अगर ऊपर दिख रहा है इस पर क्लिक कीजिए, क्लिक करने के बाद नीचे की ओर खींच लीजिएगा क्लिक करते हुए, तो ड्राइंग आपके WordPad में दिखा जाएंगे इस तरीके से। इसको डिलीट करते हैं। अगला दिया date and time. Date and time का यूज क्या होता है दोस्तों, अगर किस डेट में आप जो है डॉक्यूमेंट को तैयार किए हैं वो याद रखने के तौर पर इस डेट एंड टाइम को आप ऐड कर सकते हैं। इस पर क्लिक करते ही बहुत सारा स्टाइल आ जाएंगे, किस स्टाइल में आपको डेट एंड टाइम चाहिए वो आप यहाँ से ले लेंगे। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से ये ले लेते हैं, इस पर क्लिक करते हैं, इसे ओके करते हैं, आपको यहाँ पर डेट एंड टाइम दिखाई देंगे। साइज बड़ा करना हो तो इसको सेलेक्ट कर लीजिए, इसको फिर से यहाँ से बोल्ड करना बोल्ड कर दीजिए, साइज को बड़ा करना हो बड़ा कर सकते हैं इस तरीके से। जी हाँ दोस्तों, ये था आपका डेट एंड टाइम, इसको डिलीट कर दीजिए। अगला दिया इंसर्ट ऑब्जेक्ट। इंसर्ट ऑब्जेक्ट में रहते हुए किसी अदर सॉफ्टवेयर का काम कर सकते हैं। इसमें क्लिक कीजिए, बहुत सारा सॉफ्टवेयर खुल जाएंगे, किससे काम करके लाना है उसमें क्लिक करके इसको ओके करके आप उसमें से काम करके इसमें ला सकते हैं। अगला दिया दोस्तों आपको एडिटिंग ग्रुप। एडिटिंग ग्रुप के अंदर फाइंड, रिप्लेस, सेट ऑल दिए हुए हैं। फाइंड से आप किसी भी वर्ड को फाइंड करने का काम कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर लिखते हैं जैसे कि वेरी गुड, वेरी गुड लिख दिए, वेरी बैड लिख दिए, कंट्रोल ए कर दिए, कंट्रोल सी से कॉपी कर लिए, उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके नीचे आएंगे और कंट्रोल we भी कर दिए। और आपको चेक करना हो कि हम गुड गुड कहाँ लिखे हुए, गुड कहाँ पर लिखा हुआ है, तो फाइंड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर लिख देंगे गुड और कर देंगे फाइंड नेक्स्ट। फाइंड नेक्स्ट करते ही आपको वो बताएगा कि फाइंड गुड यहाँ पर लिखा है, गुड यहाँ पर लिखा है, गुड यहाँ पर। ऐसे आप किसी भी वर्ड को फाइंड कर सकते हैं। अगला दिया रिप्लेस। रिप्लेस का काम होता है दोस्तों किसी भी वर्ड को, किसी भी कंटेंट को बदलना, एक एक से दूसरे में कन्वर्ट करना। तो रिप्लेस में क्लिक करते हैं। रिप्लेस में क्लिक करने के बाद जिस भी वर्ड को बदलना है उसका नाम यहाँ पर लिख देंगे। मुझे बदलना है कि जहां जहां लिखा है बैड वहां लिखना है मुझे गुड, तो जिसको बदलना है उसका नाम ऊपर लिखेंगे, जिसको उस जगह पर जो चाहिए उसका नाम नीचे लिख देंगे, यहाँ पर लिख देंगे गुड और कर देंगे रिप्लेस ऑल। तो जहां जहां लिखा होगा बैड वहां वहां पर गुड दिखाई देंगे। जी हाँ दोस्तों, इसे ओके कर दीजिए, इसको क्लोज कर दीजिए। अगला दिया सेलेक्ट ऑल, चाहे आप कंट्रोल ए से कर लीजिए या नहीं तो इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए, आपका पूरा कंटेंट सेलेक्ट हो जाएगा। आप कॉपी करना हो, कट करना हो, पेस्ट करना हो, जो भी करना हो आप आसानी तरीके से कर सकते हैं। मुझे करना डिलीट तो डिलीट कर दीजिए, फिर दोबारा लाना हो तो कंट्रोल जेड से अनडू कर दीजिएगा, दोबारा वापस आ जाएंगे। अगला दिया है व्यू मेन्यू। व्यू मतलब देखना, कि व्यू में क्लिक करके आप अपने डॉक्यूमेंट को किस तरीके से देखना चाहते हैं। जूम इन, जूम को बढ़ा करके या फिर जूम को कम करके। जूम कम कर दिए हैं तो सौ परसेंट करके, या फिर जूम को बढ़ा दिए हैं तो उसको सौ परसेंट करना हो तो सौ परसेंट कर सकते हैं। रूलर को हटाना हो तो टिक को हटा दीजिए, लाना हो टिक लगा दीजिए। स्टेटस बार जो नीचे होता है जिसमें आपको zoom in zoom out show करता है, और उसको हाइड करना हो तो टिक को हटा दीजिए, लाना हो टिक लगा दीजिए। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आप लोग WordPad को अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अगला जो लास्ट दिया आपको वर्ड रैप, वर्ड रैप और measurement unit. Word wrap, word wrap में क्लिक करके पहला दिया आपको नो रैप। नो रैप पे क्लिक करेंगे अगर आप, तो जो भी लिखेंगे वो एक ही लाइन में लिखता हुआ दिखाई देगा। इस तरीके से एक ही लाइन में लिखता हुआ दिखाई देगा। अगर आप उसी को चाहते हैं कि स्क्रीन पर देखें पूरा फुल स्क्रीन, तो कर दीजिए रैप टू विंडो। तो जितना बड़ा आपका स्क्रीन होगा उतना भर में आप जो है टेक्स्ट को लिख सकते हैं। बस ये देखने के लिए प्रिंट जैसे पेज प्रिंट होता है वैसे प्रिंट में आएगा। अगला जो दिया जो हम लोग मैनुअल यूज करते हैं, वर्ड रैप में आइए, कर दीजिए इसको रैप टू रूलर, तो रैप टू रूलर हो जाएंगे, तो जैसे पहले था वैसे हो जाएंगे। ये जो आपका रूलर है, रूलर में अभी जो है इंच में लिया हुआ है, इसको अगर करना हो सेंटीमीटर या फिर पिक्सल में किसी और मेजरमेंट में चेंज करना हो तो मेजरमेंट यूनिट में आएंगे, जो आपको यहाँ से लेना हो सेंटीमीटर सेंटीमीटर कर दीजिए, या नहीं तो आप चाहें तो पॉइंट कर दीजिए, जो आपको समझ में आए उसमें टिक लगा दीजिएगा। इस तरह से आपका रूलर कन्वर्ट हो जाएंगे। सबको क्लियर करना हो तो कंट्रोल ए करेंगे, आप कर देंगे डिलीट, आपका पेज पूरा क्लियर हो जाएंगे दोस्तों। उम्मीद है कि आप सबको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसको लाइक, सब्सक्राइब और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलिएगा। शुक्रिया, धन्यवाद।